नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, पिछले 48 घंटों में भारत ने जो कर दिया है ना, उसे देखकर चीन और पाकिस्तान दोनों के तोते उड़े हुए हैं और दोनों को यह समझ नहीं आ रहा कि मात्र 48 घंटों के अंदर भारत ने कैसे चीन पाकिस्तान के प्लान को तोड़कर रख दिया और फिर बाद में अपना प्लान लागू करके अरब देशों को अपनी झोली में डाल लिया है। और देखिए, अगर भारत को पीओके वापस लेना है ना, तो ये खबर उसके लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बहुत दूरगामी परिणाम होंगे और मैं आपको एक एक करके सारी चीजें बहुत डिटेल से समझाऊंगा, अंत तक वीडियो को देखेगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इन सब की शुरुआत हुई थी अब से दो दिन पहले। हुआ क्या कि पाकिस्तान ने ओआईसी की एक बैठक बुलाई, जिन्हें नहीं पता, ओआईसी एक मुस्लिम देशों का संगठन है जिसमें सत्तावन देश शामिल हैं और सभी के सभी मुस्लिम मेजोरिटी कंट्रीज हैं। तो इन्हीं का ये गुट है और ये इनकी बैठक होनी थी पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में। वहां पर ओआईसी के सत्तावन देशों के मेंबर थे, वो पहुंचने थे और बैठक किस पर होनी थी? कश्मीर पर। कश्मीर पर ये भारत की बुराई करते, प्रोपेगेंडा फैलाते, यही सब कुछ होना था। लेकिन भारत 48 घंटे पहले ही हरकत में आ गया और इन ओआईसी देशों से संपर्क साधना शुरू किया। भारत की कोशिश ये थी कि इस बैठक की रेलेवेंस खत्म कर दी जाए और इसका करने का क्या तरीका था, जो इन सत्तावन देशों के टॉप ऑफिशियल्स थे इन्हें इस बैठक में ना पहुंचने दिया जाए, छोटे मोटे जो छुटभैये अधिकारी हैं वो पहुंच जाए, बस यही हुआ। अभी मीटिंग खत्म हुई है कुछ घंटे पहले ही और आप जानकर हैरान होंगे कि इस बैठक में भारत के डर से बहुत सारे इस्लामिक देशों ने अपने टॉप ऑफिशियल्स को बैठक में नहीं भेजा, छोटे मोटे जो अधिकारी थे या कोई राजनेता थे उन्हें भेज दिया और किसी ने भी खास भारत का विरोध यहां पर नहीं किया। इतना ही नहीं, भारत ने असली दांव तो इसके बाद खेला। जहां पर ओआईसी की यह बैठक चल रही थी उसी वक्त इस ओआईसी जो गुट है ना, इसका जो सबसे नंबर वन देश है सऊदी अरब, दूसरे नंबर पर है यूएई। यूएई के टॉप ऑफिशियल्स पूरा एक डेलीगेशन कश्मीर में मौजूद था और ये डेलीगेशन क्या करने आया था? ये अपॉर्चुनिटी देखने आया था कि कश्मीर के अंदर हम कहां कहां इन्वेस्ट कर सकते हैं, कहां कहां पर पैसा लगाकर कश्मीर का विकास करवा सकते हैं भारत के साथ मिलकर, और भविष्य में जब विकास होगा कश्मीर का तो उससे यूएई को भी फायदा होगा। जबकि यूएई ऑलरेडी कश्मीर में इन्वेस्टमेंट कर चुका है। जी हाँ, अभी कुछ महीने पहले इन्होंने भारत के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है जहां पर ये कश्मीर के अंदर होटल खोलेंगे, थीम पार्क बनाएंगे, फूड पार्क बनाएंगे। जी हाँ, और उसके बावजूद दोबारा फिर कश्मीर आए हैं ये देखने के लिए कि और कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं। और देखिए, इससे भारत को दो मजेदार फायदे हैं। पहला तो ये हो गया कि कश्मीर में इन्वेस्टमेंट आएगा तो लोग अपने काम धंधों पर लगेंगे और इससे जो नॉर्मलसी है वो और तेजी से कश्मीर के अंदर आएगी। दूसरा बड़ा फायदा ये है कि जो ओआईसी है ना, ये हमेशा से भारत विरोधी रहा है। सत्तावन के सत्तावन देश कश्मीर पर भारत के खिलाफ खड़े होते थे, लेकिन इसमें जो दूसरा सबसे ताकतवर देश है यूएई, उसके पीछे दर्जनों मुस्लिम देश खड़े हैं जो हमेशा उसी के कहने पर चलते हैं। जब यूएई खुद कश्मीर के अंदर आ रहा है और भारत का एक तरीके से समर्थन कर रहा है, कश्मीर में भारत के दावे को मजबूत कर रहा है, तो इनडायरेक्टली बहुत सारे और मुस्लिम देश भी भारत के प्रति अब झुकाव करने लगे हैं। ये बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है और ये भारत के कश्मीर प्लान को लेकर भी बहुत जरूरी था। क्यों? क्योंकि अगर कल को हम पीओके वापस लेते हैं पाकिस्तान पर, वो सेना के दम पर ही होगा। ऐसे में बहुत सारे मुस्लिम देश पाकिस्तान का सपोर्ट कर सकते थे, लेकिन भारत धीरे धीरे तमाम अरब देशों को अपने पाले में ला रहा है, जिस वजह से अगर भारत मिलिट्री एक्शन लेता है पीओके में तो पाकिस्तान का समर्थन करने वाले कोई इक्का दुक्का देश ही बचेंगे। और ये बहुत जरूरी है क्योंकि आप देखिए, रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, पूरी दुनिया ने रूस का बायकॉट कर दिया क्योंकि रूस ने सही तरीके से जमीन तैयार नहीं करी थी। भारत पहले जमीन तैयार कर रहा है और ये सुनिश्चित कर रहा है कि हमले के वक्त कोई भी पाकिस्तान के साथ ना खड़ा हो। और अच्छी बात यह है कि भारत ये करने में पूरी तरीके से कामयाब होता जा रहा है। तो भारत की इस स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी पर आपका क्या व्यू पॉइंट है, कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.